और विवोज अब रुक कर लेते हैं हमारे इस्क्लूसिफ गेस्ट का मारे साथ आज मौजूद है अभी नेता और अब भारती जनता पार्टी के नेता शेखर सुमन और शेखर सुमन की नई वेब सिरीज सुपर डूपर हिट है एक नई 43 डेशो में सुपर हिट है हीरा मंडी उसका नाम है और वो सुपर डूपर हिट है तो शेखर जी एक हिट वेब सिरीज और अब एक वो पॉलिटिकल पार्टी जो की तीसरी बार हो सकता है देश के अंदर सत्ता बनाए नरेंद्र मोधी हैट्रिक लगाए तो यह सयोग है या प्रयोग है देखिए एक अब नेता हमेशा परयोग पर ही निर्भर करता है हीरा मंडी भी एक प्रयोग ही है जिरी जुछके कई सीन्स प्रयोग ہیں क्योंकि set पे आने पे scenes बदल देते थे बनसाली साब यह उनकी खासियत है और फिर हम प्रयोग करते थे कि यह किस तरह से बहतर से बहतर किया जा सके तो मैं कहूंगा कि भारतिय जनता पार्टी में आना एक प्रयोग भी है, एक संयोग भी है, एक योग भी है जी और क्या है कि कुछ चीजों की आमद उपर से होती है और कभी कभी आप खुद निर्णे नहीं ले पाते और अचानक एक दिल की आवाज हूख कहीं से उठती है कि आपको ऐसा करना है या करना चाहिए उसके तहत आप वो ततपर हो दाते हैं और वो कर देते हैं एक जब मैं इनकी खुशियों में अभी एक तूफान आया था प्रोफेशनली हीरा मंडी को मैं जॉई कर रहा था अचानक दिल से एक आवाज आई कि हम कहीं न कहीं अपनी एक दुनिया में बहुत जादा महफूज हैं एक अभिने की दुनिया में एक भारी दुनिया से कहीं ने कहीं ए वो मैं करूँ और मुझे उसका रास्ता यही नजर आया कि मैं भारतिय जनता पार्टी की भारतियता से और जनता जनारदन से जुड़के अपनी एक इंट्रेस्टिंग फैक्ट है कि आपने 15 साल पहले बीजीपी के खिलाफी पटना साहिप में चुनाव लड़ा था और शत ना यूज करें मैं किसी के खिलाफ नहीं था ना मैं पार्टी के खिलाफ था ना शत्रुगन सिना के खिलाफ यह तो एक एक कहलें की एक तरीका है यह इसी तरीके से यह जैसे खेल में दोनों तरफ खिलारी होते हैं लेकिन वो अपोनेंट्स होते हैं वो दुश्मन नहीं हो ने ढूपको पोते हैं वहांतों है चैनल जब गितना दोस्त मानते हैं उन्होंने जब अलग है जी जब मैं इस तरफ था जी रालकि सच बात को माफ को पूरा करने दीजै कि मैं सच बात बताऊं कि इन दोनों में फार्ख सिर्फ इतना है कि उस वक्त राजनीत ने मुझे चुना था जिसके लिए मैं तयार ने था इस वक्त मैंने ये रास्ता चुना है फर्क यह है फर्क उसमें मैं उतना परिपकवी नहीं था फर्क यह और वो परिपकव नहीं था वो मैं बस चला गया पर यूं कहूंगा उसे बहुत कुछ सीख के आया मैं उसे अपनी घलती नहीं कहूंगा सीख कहूंगा कि उससे मैंने क्या सीखा कि मुझे क्या नहीं करना चाहिए यह अच्छी बात है कि आप लगाता सीखने का प्रयास करते हैं लेकिन शत्रुगन सिना ने कहा कि मेरी हार से क्या सीखें हैं शेखर सुमन जब उनसे पूछा ग देखिए जिंदगी सिर्व, देखिए मैं कुछ गलत नहीं कहना चाहता, शत्रू जे मेरे बड़े भाई की तरह हैं, और बडासने है, अब बहुत प्यार उनका रहा है, मैं बहुत sम्मान से उनकी तरफ देखता हूँ, बहुत अहतराम करता हूँ, पर जिंदगी सिर्फayर औ वो हार तो उन्हें में मिली उसी पार्टी से उसी तो आट जीट का खेल है अगर bjp जीते की तो और सारेगी अगर जीते प्लिप तो राहुम जांदी हारें गई देखें वो तो आप राजनीत के बात कर रहा है मैं जंदगी की बात कर रहा था कि जिन्दगी सिर्फ हार जीत का नहीं है, ये खेल, मैं थोड़ा उसको फिलोसॉफिकली ले रहा हूँ, चुकि मैं एक्टर हूँ, मैं कोई एक अपना हार्ड कोर पॉलिटिशन नहीं हूँ, और बीजेपी में आने की वजह राजनीत से जादा जज़बात है, और मैं दिल से यहां आया हूँ, तो कोई ऐसे खुआशें लेकिन ही आया हूँ, कि मुझे राजनीत का हिस्सा बनना है, मुझे पद चाहिए, पद भी चाहिए, मैं तब भी गया था, तो मैं अपने देश के लिए काम करना चाहता था, अपने प्रदेश के लिए काम करना चाहता था, मैं भी वही करने आया हूं और वही चाहता हूं कि मेरे बिहार से चुनाव लड़ना चाहेंगे अगला आप मैं चुनाव के बारे मैं भी सोच ही नहीं रहा हूं अगर आप मेरी बात समझें तो मैं चाह रहा हूं कि मैं पार्टी का हिस्सा बनके और पार्टी की जो इडियॉलिजी हैं उनका जो फलसफा है उस से तो किके उन पार्टी या उस ख्यालात को और मजबूत कर सकूँ मेरे खाल से प्रधान बंतरी मानिया आदरिनी नरिदबोदी जी ने जो काम किया है जिस जजबे के साथ वो निकले हैं वो वाकई प्रशंसे निया है सरानी है बहुत काम किया है उन्होंने उस काम से जुड़ना चाहता चलिए आपने काम की बात करी आपने काम की बात करी तो इस खास दिन पर और अपनी बात रखने के लिए थैंक यू सो मच तो ये थे अभिनेता से नेता बने शेक अरसुबन